ਤੁਸੀਂ ਰੱਖ ਲਓ। ਅਸੀਂ ਬੈਠ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਅਸੀਂ ਰੱਖਾਂਗੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ। अच्छा ये उनका बेटा है।
Welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं तो हम दोस्तों, उम्मीद करते हैं ठीक ठाक होंगे। Imran Khan Ko Bachaye Shaheed Hone Wale Gondal Ki Walida Ko Kaptan ने क्या तोहफ़ा दिया? कहा इन बच्चों की ज़िम्मेदारी अब हमारी है, फ़िक्र नहीं करें आप। ख़वातीन हज़रात, तीनों बच्चों को मासूम अंदाज में जो नज़र आए, एक बेटी है उनकी और तीन बेटे हैं उनके। उन तीनों बच्चों की, चारों बच्चों की ज़िम्मेदारी इमरान खान ने उठाई है कि उनकी एजुकेशन पर, उनकी तलीम व तरबियत पर हर तरह के अखराजात वो ख़ुद उठाएंगे। उनका कहना था कि मेरी इस लॉन्ग मार्च में बहुत से ऐसे हादसात हुए जिसे मुझे काफ़ी सबक मिला है, लेकिन एक सबक अभी और बाकी है। ख़वातीन हज़रात, उनका कहना था कि वो जल्द ही वापस आएंगे, लॉन्ग मार्च में अवाम के साथ निकलेंगे दोबारा से और इस्लामाबाद की तरफ रवाना है। वहीं पर इमरान खान की बहनें भी वहाँ मौजूद थीं, जिन बच्चों से काफ़ी लाड और प्यार करती रहीं। आज की इस वीडियो मुकम्मल आगाही देंगे, मुकम्मल वीडियो शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि चौबीस आने वाली नई अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले और बर वक्त मिल सके। भी जानते हैं सोशल मीडिया पर वो वीडियो काफ़ी वायरल हुई जिसमें देखा जा सकता है कि मुअज़्ज़म गोंदल जो है वो भी उस मुलजिम के पीछे भागता है जो इमरान खान पर गोली चलाता है। उसको पकड़ने और उसकी गन को पकड़ने के चक्कर में उस गन का शिकार वो ख़ुद भी हो जाता है। सर पर उसकी गोली लगती है और मौका पर भी ही वो जाँ बहक हो जाता है। तीनों बच्चे पास खड़े अपने बाप को उठा रही। ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुई जिसने सबके दिलों को दहला दिया और काफ़ी लोग गमज़दा भी हुए। मुअज़्ज़म मुअज़्ज़म जो हैं वो अपने घर का वाहिद सहारा थे, अपनी फैमिली का। वो घर से इसलिए आए हुए थे वहाँ पर लॉन्ग मार्च में क्योंकि इमरान खान के वो बहुत बड़े सपोर्टर थे। उनके तीनों बच्चे उनके साथ थे, लेकिन उन्हें इन लोगों ने शहीद कर दिया। इन लोगों की इस साजिश का निशाना वो भी बन गए। ख़वातीन हज़रात, इमरान खान ने उन्हें बुलाया क्योंकि वो ख़ुद तो जा नहीं सकते थे। सो मुअज़्ज़म जो हैं गोंदल के फैमिली, उनकी वालदा, उनके बच्चे जो हैं उनके साथ हॉस्पिटल में पहुँचे तो उन्होंने इन्हें बहुत बड़ा इनाम दिया जो एक शॉपर में था। उसमें कितने पैसे थे आपको यहाँ बताते चलें, तकरीबन एक करोड़ से भी ज़्यादा पैसे इस फैमिली को दिए जा, जा चुके हैं। और ये कहा गया है इमरान खान की तरफ से कि इन्हें भरपूर तरह से इनके साथ तआवुन किया जाएगा।
जब तक वो हैं और तब तक जो है इन बच्चों की वो तालीम तरबियत पे ख़ुद अखराजात उठाएंगे। उनकी बहनें वहाँ मौजूद थीं जो उन बच्चों से प्यार करती रहीं और उन्होंने भी हर तरह से सपोर्ट करने का वादा किया। इमरान खान इन तीनों बच्चों से मिलकर बहुत खुश हुए। तीनों बच्चों के जो है शर्ट्स पर अपने सिग्नेचर भी दिए और एक बच्ची पर हाथ भी रखा और कहा कि इस बच्ची की शादी, पढ़ाई से लेकर शादी तक की ज़िम्मेदारी उनकी है। इमरान खान की इस खबर के हवाले से जब उनकी एक्स वाइफ जमाइमा को और उनके बच्चों को ख़बर मिली थी, तब भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे और वो पाकिस्तान आना चाहते थे ताकि वो अपने वालिद को यहाँ से लेकर जाएं और उनकी अच्छे से जो है वो अयादत भी कर सकें और उनका इलाज करवा सकें। लेकिन वालिद का कहना था कि वो यहाँ से नहीं जाएंगे। इस अवाम ने, इन लोगों ने इन्हें जिताया है और इस मुकाम तक लाए हैं, वो इनके लिए सीनों पर गोलियां खा रही हैं, तो वो अपने आप को इनको इस हाल में छोड़कर अपने आप के लिए वो बैरून मुल्क इलाज के लिए नहीं जाना चाहते और ना ही वो जाएंगे, यहीं पर रहकर ना इलाज करवाएंगे। उनका मज़ीद कहना था कि इन तमाम लोगों के साथ फिर से निकलूँगा क्योंकि आज़ादी तो अभी हासिल करना बाकी है, मैं कमज़ोर नहीं हूँ।
खान को और बहुत से दूसरे लोग भी, सियासतदान भी ज़ख्मी हुए। उस वक्त एक पाकिस्तानी हीरो मंजर आम पर आया जिसने इमरान खान की जान बचाई। जमाइमा खान ने अपना बयान देते हुए कहा कि उस शख्स को, उस हीरो को सलाम है और मेरे बच्चों की तरफ से भी मैं उनका thanks कहती हूँ जिन्होंने इमरान खान की, मेरे बेटों के बाप की जान बचाई। इसके अलावा आपको यहाँ अहम बात एक और बताते चलें कि इमरान खान की जान बचाने वाले को उनके बेटों ने जो है वो काफ़ी बड़ा इनाम देने का ऐलान भी किया है और वो चाहते हैं कि जब पाकिस्तान आएँ तो वो खुसूसन उस शख्स से मुलाकात भी करें। इमरान खान का हॉस्पिटल से भी बयान जारी हो चुका है। उन्होंने तीन बंदों के नाम लिए हैं और अनाउंसमेंट की है कि अगर इन तीनों बंदों को ओहदों से नहीं हटाया जाएगा तो मुल्क में, पूरा मुल्क में जो है वो एहतजाज जारी किया जाएगा, एहतजाज जारी रखा जाएगा। और इस वक्त जो है वो आज पूरे मुल्क में एहतजाज भी हो रहा है क्योंकि अभी तक उनकी इस बात पर अमल नहीं हुआ। इसके अलावा हमने आपके साथ एक वीडियो भी शेयर की थी जिसमें आप देख सकते थे कि इमरान खान जो है वो ऑपरेशन थिएटर में भी तस्बीह जारी थी। इमरान खान जब भी किसी जलसे में नज़र आते हैं, किसी मीटिंग में नज़र आते हैं तो उनके हाथ में तस्बीह ज़रूर होती है। वो अल्लाह का पाक कलाम जो है वो हमेशा अपने साथ रखते हैं, मुंह में पढ़ते रहते हैं। बहुत से लोग इस वक्त सोशल मीडिया पर जो है वो एक इंटरव्यू वायरल कर रहे हैं, एक ऑडियो जो है वो वायरल हो रही है जिसमें बताया गया था इमरान खान ने अपने कत्ल के बारे में पेशीन गोई की थी कि मुझे मज़हब की बुनियादों पर कत्ल करवाया जाएगा और फिर इसको नाम दे दिया जाएगा, मज़हब का रंग दिया जाएगा। तो आइए आपको सबसे पहले वो भी सुनवाते हैं।
अगर मुझे किसी ने कत्ल किया तो कहेंगे जी कोई मजहबी जुनूनी ने कर दिया क्योंकि इसने तौहीन मजहब किया।
तुमने क्यों ये सोचा ये ये काम?
ये मैंने सोचा उधर अजान हो रही है उधर डेक लगा के शोर कर रहे हैं।
नहीं, ये तुमने अचानक
इस चीज़ को सोच के मेरे ज़मीर ने ये चीज़ अच्छा नहीं माना। तो मैंने अचानक फैसला किया दिन से सुबह से।
अचानक फैसले किए या पहले
तो सुना आपने इमरान खान ने क्या कहा था एक दफ़ा अपने जलसे में, और फिर अब जो आदमी कल पकड़ा गया वो भी कल वो और बातें कर रहा था। कल वो यही कह रहा था कि अजान हो रही थी तो ये लोग उन्होंने म्यूज़िक लगाया हुआ था, मुझे गुस्सा आया। एक तरफ वो ये बयान दे रहा है, दूसरी तरफ ये कह रहा है जिस दिन ये लाहौर आया था इमरान खान उसी दिन मैंने इसको मारने का, कत्ल करने का इरादा कर लिया था। आज उसका एक और ऑडियो बयान, वीडियो बयान मंजर आम पर आ रहा है जिसमें वो सरासर झूठ बोल रहा है, क्योंकि अब तक हमने इमरान खान के मुंह से ऐसे अल्फाज बिल्कुल भी नहीं सुने। और सबसे अहम बात आपको यहाँ पर बताते चले जो इस वक्त मंजर आम पर आ रही है और सोशल मीडिया पर जिस बात को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, और इमरान जो रियाज हैं उन्होंने भी इस बात को किया कि जब हमलावर को पकड़ा गया तो उसके वीडियो बयान जो हैं वो फ़ौरन जारी क्यों शुरू किए गए और किसने सबसे पहले किए, इस चीज़ को भी मंजर आम पर लाया गया। और आपको बताते चलें कि इस शख्स का, हमलावर का वीडियो बयान इमरान खान के हॉस्पिटल पहुंचने से पहले जारी कर दिया गया था। आखिर ऐसी क्या वजह थी कि ये बयाना जो थे वो पहले ही जारी कर दिए गए इन्होंने खुद ही। हालांकि देखा जाए कि इतनी बड़ी सियासी पार्टी पर जब कभी हमला होता है, किसी सियासतदान पे हमला होता है, तो हमलावर को इस तरह से फ़ौरन से मीडिया में नहीं लेकर आया जाता। इमरान रियाज का कहना था कि उस शख्स की कमीज़ उतार कर उसका चेहरा लपेट दिया जाता था, चेहरा नहीं दिखाया जाता था। मगर इस मामले में, इमरान खान के मामले में हर चीज़ जो है वो डिफरेंट नज़र आ रही है। ऐसे लगता है जैसे कि एक कोई बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, क्योंकि अब तक जो है वो उस शख्स को दो दफ़ा मीडिया में लाया गया है, वीडियोज़ उसके बयानात जारी किए जा रहे हैं मुसलसल, और उसकी प्रूफ करने की कोशिश की जा रही है कि उसके पीछे किसी का हाथ नहीं है, बस वो मज़हबी जुनून रखता था और इस वजह से जो है वो उसने इमरान खान को कत्ल करने की कोशिश की। आइए आपको हम यहाँ पर वो तमाम तर डिटेल्स भी सुनवाते हैं, तमाम उसका बयान उस शख्स का जिसने कातलाना हमला किया था इमरान खान पर, वो क्या कह रहा है।
बस हो गया सर।